अब डा रहे हूं इसमें चीनी मेरा सेवईया बन करके रेडी हो गया कितना अच्छा कितना लाजवाब बना है सबसे पहले आप सब ही कोईद की बहुत बहुत मुवारक बाद हो आज मैं सेवईया के खीर बनाने चल रही हूँ दिखाती हूँ कि कैसे बनता है चल ये मेरे साथ सेवईया के खीर बनाने के लिए मैं 100 गरम सेवईया ले हूँ ये छोटी लाइची है केसर है एक किलो दूद है 100 गरम चीनी है एक चमच देसी घी है नारियल का बुरादा थोड़ा सा किसमी सा ये ड्राइव फूट है किस काजू अब अदाम है चल ये मैं बनाने के लिए सुड़ू करती हूँ इसे बारिक बारिक तोड़ना है इसे हाँ से तोड़ देना है अब मैं सारे सीमिया को बारिक बारिक तोड़ ली हूँ ये देखिए सारे के बारिक बारिक टुकडे में कर ली हूँ ए दिखे सारे मेरा बारिक बारिक हो चुका है अब मेरा कडाही गरम हो चुका है अब मैं डार रही हूँ इसमें देसी घी एक चमच मेरा देसी घी है अब मेरा घी गरम हो चुका अब मैं डार रही हूँ इसमें सारे ड्राइव फूट इसे भून लेते हैं अब मेरा ये भून चुका है अब मैं इसे बाहर निकाल लेती हूँ अब मैं डार रही हूँ इसमें सारे सीमिया इसे हलका भूनना है इसे आप लगता चलाते हुए भूनिएगा एक दो मिनिट के लिए अब मेरा ये अच्छी तरह से भून चुका है अब मैं गैस बन कर देती हूँ ये देखे कितना अच्छा भूना है जो ये देखे अब मैं इसे एक बॉल में निकाल लेती हूँ इदेखे में कितना अच्छा भून चुका है ये अब मैं दूद गरम करने के लिए गैस पर रख देती हूँ अब मैं इसे उवा लाने तक इंतजार करती हूँ अब मेरा दूद में अच्छी तरह से उवा ला गिया है अब मैं इसे एक दो मिनट चलाते हुए पकाते हैं अब मैं इस केसर में थोड़ा सा दूटा रही हूँ यह अपना कलर छोड़ देगा अब मैं डार रही हूँ सारे सेवईया अब इसमें डार रही हूँ सारे ड्राय फूट अब इसमें जा रहा है यह किसमीस इसे बीच बीच में चलाते भी रहीएगा अब डार रही हूँ इसमें चीनी आप अपने हिसाप से मीठा ज़्यादा या कम कर सकते हैं अब डार रही हूँ इसमें नारियल का बुरादा ये है साथ में छोटी इलाइची अम डार रही हूँ इसमें केसर अम मेरा सिमिया बन करके रेडी हो गया ये देखिए ये देखिए ऐसा बना है ये अम मैं गैस बन कर देती हूँ ये दीखिए कितना अच्छा मेरा सिमिया बन करके रेडी हो गया है मैर कितना अच्छा कितना लजवाब बना है ये देखिए अम मैं इसे ड्राइफूड से गानिस कर देती हूँ ये देखिए यह मेरा सिम्य कितना अच्छा कितना ला जवाब बने अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो ज्यादा से ज्यादा लाइक सेर कमेंट करिएगा मैं मीन अच्छी भालती है मिलती हूँ आपको अगले नए वीडियो में तक तक के लिए बाई बाई